कि 155 को टच कर लिया है एंड खाली रोड पूरा का पूरा इतना प्यारा है यहां पर एंड इस इस दिकार यह आल्ट्रोज के एक्षेट वेरियंट जो यहां पर इंजन है यह 1.2 लीटर नैचुरली एस्पिरेटिट पेट्रोल इंजन फाइव स्पिड की मैनुवल ट्रांस्मिशन है यहां पर कोई भी ऑटमेटिक आप्षिन आपको नहीं मिलता इस कार में और टोब से सेकिंड नंबर का वेरियंट आई है एक्षेट इस जगह पर आपको मेडी में दिखता रहेगा कि कौन से गेर पर गाड़ी चल रही है जैसे मैं गेर चेंज गरूँगा यहां पर गेर लिखा आजेगा जैसे सेकेंड गेर पर टू लिखा आ जैगा ठर्ड़ पर थ्री लिखा आजेगा इस तरह आपकी स्पीड आएगी तो अभी एस यू कान सी है मैंने हैंड़ ब्रेक उतार दी है सीट बेल लगा लेते हम दूनों चलते हैं 3, 2, 1 and here we go कर बाददर करें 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 तो दोस्तों हमारा अप्री ट्राय दोप स्पीड के लिए वन फिप्टी गॉम ने टच कर लिया था और अगें वी आर गोईंग फोर न्यू दोप स्पीड अगें वन फिप्टी फाइव वन फिफ्टी को हमने टच कर लिया फिससे वन फिफ्टी फाइव को टच कर लिया अगे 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 टोल अगे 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 दोस्तों अब हम क्या गरेंगे इको मोड लगाएंगे एकनोमि ड्राइव अक्टवेटेड़ एंड देखते हैं की जीरो सेंड़े इकनोमी मोड पे कार कितना टाइम लेटी यह अंड अड़े तक जाने में एंड एंड यहां पर लग रहा है कि काद दब गई है बिलकुली सेकेंड गेर पर आगी है नाव वी आर अन थर्ड गेर एंड मुझे लगता है हंड्रेट टच हो जाएगा हमारा हाइवे पर ट्रैफिक है थोड़ा बट फिर भी काफी अच्छा रहा हमने टोप स्पीड 150 प्लस की टच करी इस कार के साथ एंड मैं मानता हूं यार मैंने टर्बो पेट्रोल हो ली गाड़िया भी चलाके देख ली है वन लिटर वली एंड एट दी एंड मुझे यह बता लगा है कि यार चाहे टर्बो हो या नैच्रली एस्पिरेटिड हो आपका ग्या होगा कि यार कार में पावर होनी चाहिए न पर एंड मुझे उम्मीर नीति के मलब इतना अच्छा होगा इतना फास्ट होगा टाइम तो अभी मुझे भी नहीं बताया एक्जैक्ट किया है जब मैं घर पे जाके स्टोप वोच के साथ के साथ केलकुलेट करेंगे तो पता लगजेगा कि कितना डाइम लगा कार को स्प पेंड नहीं होगा तो यही तो दोस्तों इस गाड़ी का टूप स्पेट पूरा का पूरा इसमें हमने देखा कि फोर्थ गेर की उपर ही गाड़ी गई है फिफ्ट गेर डालने की नोबत ही नहीं आ पाई एंड अगर मैं फिफ्ट गेर डाल भी देता तो मेरे इसाब से 155- सिक्स्टी किलोमेटर पर हार इसका टोपेंड है तो आल्ट्रोज और पंच दोनों ही सेम प्लेटफॉम पे बनी है दोनों ही गाड़ियों में सेम इंजन है दोनों को ही फाइफ स्टा सिफ्टी रेटिंग मिली है तो उस चीज़ को अगर आप कंसीडर करते हैं तो एक चीज तिल रेन टाटा बाई बाई